हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है, two person could fit new window in a house in 3 days. ठीक है, तो ये आपके पास पर्सन है और ये आपके पास डेज है। देखो 2 पर्सन 3 डेज में किसी उसको फिट करते हैं। फर्स्ट पार्ट देखो अब इसका, one of the person fell ill, एक बीमार हो गया तो एक ही पर्सन बचा। How would long the job, कितने में कंप्लीट करेगा अगला। हाउ मेनी पर्सन, कितने पर्सन की जरूरत है if the window in 1 days में अगर वो विंडो लगनी हो। सबसे पहले तो देखो ये, ये सेकंड केस है, वही बाय इनवर्स प्रोपोर्शन साफ दिख रहा है मुझे। देखो अगर नंबर ऑफ पर्सन कम हुए हैं तो ज्यादा दिनों में पूरा होगा। फिर 2 से देखो या 3 से देखो, नंबर ऑफ डेज अगर कम हुए हैं तो पर्सन इस बार ज्यादा होंगे। समझ में आ रहा? दोनों में अप्लाई करके दिखा दिया मैंने आपको। फर्स्ट केस में करूंगा 2 मल्टीप्लाई 3 इक्वल्स टू 1 मल्टीप्लाई एक्स, तो ये 6 इक्वल्स टू एक्स, देख लो फर्स्ट वाले वैल्यू से ज्यादा आ रही है, तो नंबर ऑफ डेज जो होंगे वो 6 लगेंगे, 6 डेज अगर एक पर्सन हट गया तो डबल टाइम हो गया एक तरीके से ना। सेकंड केस में देखो 2 मल्टीप्लाई 3 इक्वल्स टू एक्स मल्टीप्लाई 1, यहां पर भी क्या आ गया आपके पास 6 आ गया है। ये क्या है, नंबर ऑफ पर्सन है, 6 पर्सन। क्यों? ऑब्वियस बात है, अगर ये एक दिन के अंदर काम पूरा कर रहा है तो कितने ज्यादा बंदे चाहिए इसको। देखो इसका ये थर्ड पार्ट है तो ये 3 गुना इंक्रीज हो गया, ऐसे भी समझ सकते हैं इसको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 कंप्लीट।